नमस्कार, रितु's किचन कॉर्नर में आपका स्वागत है और आज हम बनाने जा रहे हैं कमलककड़ी की सब्ज़ी। कमलककड़ी मैंने यहाँ आधा किलो ले ली है। इसे lotuscucumber भी कहते हैं। मैंने इन्हें यहाँ छील के, धो के, साफ़ करके रख लिया है। अब मैं इनके छोटे छोटे पीस कर लेती हूँ। पीस ज़्यादा बड़े ना रखें, पीस छोटे ही रखें। अभी देखिए मैंने सारे कमलककड़ी काट के रख ली है। अब मैं यहाँ एक कुकर लूँगी, उसमें पानी और नमक डाल देती हूँ। साथ में ही कटी हुई कमलककड़ी को भी ऐड कर देते हैं। कमलककड़ी को कमल गट्टा भी कहते हैं। ये देखिए मैंने सारी कमल ककड़ियाँ ऐड कर दी हैं। अब हम इसे पाँच मिनट तक, दो सीटी आने तक उबालेंगे। मैंने यहाँ कुकर में तेल ले लिया है। साथ ही यहाँ मैं जीरा ऐड कर देती हूँ। जीरा भुनने के बाद में हम इसमें कटी हुई बारीक प्याज डालेंगे। प्याज को अच्छे से भून लें। इस दौरान आप गैस को सिम पर ही रखें। ये हमारी प्याज भुन गई है। अब हम इसमें दूसरे मसाले ऐड करेंगे। ये देखिए, ब्राउननेस होने तक हमें प्याज भूननी है। अब हम इसमें हींग पाउडर डाल देते हैं। साथ ही इसमें हम तेज़पत्ता और चार लौंग ऐड कर देते हैं। जब ये भुन जाएगा, उसके बाद में हम कटी हुई प्याज, लहसुन, जिंजर डाल देते हैं। दो ग्रीन चिली मैंने यहाँ ऐड कर दी है, आप कम भी कर सकते हैं। पानी को ऐड कर देती हूँ ताकि मसाला नीचे लगे नहीं। इसके बाद में हम यहाँ पर हल्दी डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी ली है मैंने, साथ में एक चम्मच लाल मिर्च ली है। आप मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ तथा नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। अब मैं यहाँ पर इसमें जीरा पाउडर ऐड कर देती हूँ आधा चम्मच। साथ ही यहाँ मैंने काली मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। यह आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग है, आप अगर नहीं डालना चाहते काली मिर्च पाउडर तो ना डालें। एक चम्मच यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, ये कलर के लिए है। आप अगर नहीं डालें तो आप सादा मिर्च भी डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ दो टमाटर बारीक कटे हुए ऐड कर देती हूँ।
इन्हें अच्छे से हम मिलाएँगे। जब हमारे टमाटर गल जाएँगे, उसके बाद में हम इसे इसमें कमल ककड़ी ऐड करेंगे। यहाँ मैंने ढककर रख दिया है। अब देखिए पाँच मिनट के करीब हो गए हैं। उसके बाद में हमारे टमाटर लगभग गल गए हैं। अब मैं यहाँ कमल ककड़ी ऐड कर देती हूँ, जो हमने उबाली थी। अब इन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच मिनट के लिए भुनने के लिए छोड़ देंगे। अब मैं यहाँ पर आधा गिलास पानी डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स करेंगे और कम से कम दो विसिल आने तक इन्हें पकाएँगे। देखिए, हमारी कमल ककड़ी की तरह सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। धन्यवाद।